नमस्कार दर्शकों, वास्तु से संबंधित अनुभूत जानकारी के लिए मेरे YouTube channel Vastu Simplified को सब्सक्राइब करना न भूलें। नमस्कार, मैं उमेद दुग्गड़ जैन वास्तुशास्त्री। आज इस वीडियो में बताना चाहता हूँ एक बहुत ही सस्ते व आसानी से मिलने वाले एक रहस्यमयी पत्थर के बारे में, जिसके लाभ व फायदे जानकर आप भी दंग रह जाएंगे। आप भी इस वीडियो में बताए अनुसार इस पत्थर का उपयोग करें व अधिक से अधिक लाभ प्राप्त करें। पुराने ज़माने में गहनों में जो ऑर्नामेंट्स होते थे उसमें भी इस पत्थर का उपयोग होता था, जिससे कई प्रकार की नकारात्मक शक्तियां उनके आसपास भी नहीं आ सकती थी। प्राचीन काल में जो वेदी बनती थी उसके चारों ओर भी इस पत्थर को लगाना बहुत ही पवित्र माना गया था। और पुराने ज़माने में जब राजा महाराजाओं का राज तिलक होता था तो सिंहासन के ऊपर जो छत्र होता है, होता था, उसमें भी ये पत्थर जड़ा जाता था। गांवों में तो दूध देने वाले पशुओं के गले में इसे बांधते थे, जिससे पशु दूध अधिक देते थे और पशुओं को नज़र नहीं लगती थी, ऐसा किसान भाई मानते थे और पशु इससे स्वस्थ रहते थे। जैन लोग प्रथम तीर्थंकर आदिनाथ भगवान की शासन देवी यानी यक्षिणी शासन देवी चक्रेश्वरी देवी का इस पत्थर में वास मानते हैं। इस पत्थर को भगवान विष्णु का स्वरूप व माँ लक्ष्मी का प्रतीक भी माना जाता है। कई लोग इसे भगवान शिव की तीसरी आंख के रूप में भी मानते हैं। राहु व चंद्रमा का, जिसकी जन्मपत्री जो ज्योतिष में आता है, जन्मपत्री में राहु और चंद्र का दोष हो तो भी इस पत्थर का उपयोग किया जाता है। अब आइए जानते हैं इस छोटे से सस्ते से व आसानी से मिलने वाले पत्थर का हम अपने जीवन में सुख, शांति और समृद्धि के लिए कैसे उपयोग कर सकते हैं। व्यापार में परेशानी आ रही हो, व्यापार में वृद्धि नहीं हो रही हो, बढ़ नहीं रहा हो व्यापार, तो ग्यारह अभिमंत्रित पत्थर लाल कपड़े में बांधकर व्यापार स्थल का जो पूजा घर है उसमें रख देना चाहिए, बहुत लाभ मिलेगा। व्यापार स्थल पर मेन गेट की जो चौखट होती है उस पर भी इस पत्थर को बांधने से व्यापारिक बाधाएं दूर होकर व्यापार में बढ़ोतरी होती है। रोग मुक्ति के लिए, बीमारियों से बचने के लिए रोगी के सिर के ऊपर से सात बार इस पत्थर को घुमाकर बहते पानी में अगर बहा दें या रोगी के पलंग के नीचे रख दें, बिस्तर के नीचे रख दें, तो बीमारी से छुटकारे की संभावना बढ़ जाती है। ग्यारह गोमती चक्र चांदी या तांबे की प्लेट में रखकर भगवान विष्णु के सामने रखने से भगवान विष्णु की कृपा बनी रहती है। घर बन रहा हो, मकान बन रहा हो, तो उसकी जो नींव होती है, मकान की नींव, उसमें भी गोमती चक्र को या इस पत्थर को डालना बहुत शुभ माना गया है। घर के मेन गेट की चौखट जो दहलीज होती है, उसमें चौखट की दहलीज में नौ पत्थर लगाने से घर नकारात्मक शक्तियों से बचा रहता है। ग्यारह पत्थर गंगा जल में भरकर पूजा घर में या नॉर्थ ईस्ट कोने में रख दें और वह पानी दूसरे दिन पूरे घर में छिड़क दें। घर में नेगेटिव एनर्जी समाप्त होकर positive energy में वृद्धि होगी और किसी भी प्रकार का जो तांत्रिक प्रभाव होता है वो नहीं होगा। नौ या ग्यारह पत्थर गाड़ी में रखने से दुर्घटनाओं से बचाव होता है। अगर जेब में रखें तो स्वयं की सुरक्षा होती है। बच्चे के गले में एक पत्थर पहनाने से बच्चे को नज़र नहीं लगती और विद्यादायक सरस्वती की कृपा भी हमेशा बनी रहती है। रात को बच्चा डरता हो या भयभीत होता हो तो भी इससे फायदा मिलता है। यह पत्थर प्राय गोमती नदी से प्राप्त होता है। इसको अभिमंत्रित कर अच्छे नक्षत्र में सिद्ध कर ऊर्जा युक्त बना लिया जाता है। इस पत्थर का नाम है गोमती चक्र, यानी गोमती चक्र। ये जो मैंने आपको पहले दिखाया गोमती चक्र।
प्राचीन ग्रंथ जो पुराण है, जो हमारे अठारह पुराण हैं, उनमें एक पुराण है स्कंद पुराण। उसमें स्पष्ट लिखा है कि गोमती चक्र की नित्य प्रतिदिन पूजा करने से देवी लक्ष्मी, धन धान्य, संपत्ति, पुत्र, परिवार सबका सुख उन जीवों को होता है। इसलिए आप भी इस सिद्ध किए हुए शुद्ध अभिमंत्रित ऊर्जा युक्त गोमती चक्र का अधिक से अधिक लाभ लें। आप यहाँ दिए गए लिंक से भी शुद्ध गोमती चक्र प्राप्त कर सकते हैं। ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक व फॉरवर्ड अवश्य करें तथा मेरे YouTube channel Vastu Simplified को सब्सक्राइब करना न भूलें ताकि नए नए वीडियो आपको समय समय पर मिलते रहें। हाँ, आपके कोई कमेंट हो, कोई जिज्ञासा हो तो मुझे ज़रूर बताएं, या कोई नया वीडियो बनाना हो नए सब्जेक्ट पे तो भी आप ज़रूर मेरे को बताएं। मैं कोशिश करूंगा कि नए नए वीडियो आपको हमेशा मिलते रहें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।